नमस्कार, आप देख रहे हैं मार्केट टाइम्स टीवी और मैं हूँ आपके साथ नमन मटके। इंदौर की छावनी अनाज मंडी में लगातार लाल चने की जो आवक है वो बनती बिगड़ती नजर आ रही है। यानी हम कह सकते हैं कि आवक में जो उतार चढ़ाव का सिलसिला है वो लगातार जारी है। यही कारण है कि लाल चने के दाम पर भी अब इसका सीधा असर जो है वो देखने मिल रहा है। चूंकि यदि बात की जाए तो लाल चने की डिमांड लगातार बढ़ रही है, उस हिसाब से और कितनी आवक जो है वो मंडी में हो रही है और किस तरह की डिमांड पूरी की जा रही है, ये जानने के लिए हमारे साथ व्यापारी शरद जी हैं। उनके पास सीधे चलते हैं और जानते हैं किस तरह की आवक अभी हमारे पास वर्तमान में है और किस तरह की डिमांड पूरी करने की स्थिति में जो है अभी हम मौजूद हैं। शरद जी, बहुत स्वागत। सबसे पहला सवाल मेरा आपसे यही है कि चने का व्यापार अभी किस तरह का चल रहा है और क्या कुछ स्थिति हमें इसमें देखने मिल रही है?
अभी चने के व्यापार में लगातार उतार चढ़ाव हो रहा है। आ, कुछ आवकें प्रभावित हो रही हैं चुनाव के कारण। अभी आने वाले समय में एमपी में बहुत जगह चुनाव होना है तो इस चक्कर में कई मंडियाँ बंद हो जाएँगी। तो आवकें धीरे धीरे घट रही हैं। पूछ परख और जो लेवाली है वो सीमित मात्रा में है।
और यदि हम बात करें तो लगातार अब जो लाल चना आने की जो है ये टाइम है, लाल चना आने का समय है, ऐसा में क्या लगता है आने वाले दिनों में किस तरह की डिमांड हमारे पास रहेगी और कहाँ तक चने का व्यापार जो है वो जा सकता है?
डिमांड तो रहती है चने की, क्योंकि चना बेसन में भी जाता है। अभी गवर्नमेंट ने भी इसका import खोल दिया, आने के लिए बाहर से माल आने के लिए रास्ते खोल दिए हैं। तो क्योंकि चने की कुछ ना कुछ गवर्नमेंट को भी दिख रहा है, अछत है तो भाव तो कम होने की गुंजाइश कम है।
और यदि हम बात करें तो लाल चना जब पूरे देश में लाल चने की बात होती है तो एक जो नज़र होती है वो मध्य प्रदेश पर होती है और ख़ासतौर पर इंदौर के आसपास के जो इलाके हैं वहाँ पर होती है। किस तरह का हमारे पास उत्पादन रहा और क्या अब आने वाले समय में और आवक बढ़ेगी या फिर आवक जो है सीमित रहेगी या फिर आवक घटेगी, और यदि आवक कम होती है, घटती है या बढ़ती है तो इसका कितना असर व्यापार पर जो है हमको देखने मिलेगा?
भाई आवक तो सीमित मात्रा में ही होगी। अब क्या है कि आदमी स्टॉक अपना रोक लेता है, किसान वर्ग भी, और एमपी में तो क्या है किसान वर्ग दूसरी फसलों में भी डाइवर्ट हो गया है, काबली के ऊपर और दूसरी चीज़ों के ऊपर जो उनको अच्छा उत्पादन देती है और अच्छी नगद फसलें होती हैं। बाकी आवकें सीमित मात्रा में ही रहेंगी आगे पीछे भी।
और यदि हम चने के व्यापार की बात करें तो चने का जो व्यापार है वो लगातार घट बढ़ की स्थिति में हमको नजर आ रहा है। आने वाले समय में जो है त्योहारी सीजन भी होगा, इसी के साथ साथ जो है शादी ब्याह का सीजन एक बार फिर से शुरू हो जाएगा। क्या लगता है इसे देखते हुए कितना व्यापार हमारा आगे बढ़ेगा और क्या कुछ संभावना आगामी व्यापार को लेकर जताई जा रही है?
नहीं, व्यापार तो अच्छा निकलता है इसमें चने में, क्योंकि इसकी मेन खपत तो क्या है, चना दाल भी है, बेसन भी है, बहुत सारे प्रोडक्ट हैं, तो लगातार व्यापार तो निकलता है इसमें, कोई मारा मारी आने वाले समय में त्योहारी सीजन भी जैसे आ सकता है तो उसमें भी चना लगता है।
यदि हम बात करें तो लाल चने का उपयोग कहाँ कहाँ होता है और कहाँ कहाँ से हमारे पास आवक लाल चने की होती है?
लाल चने का उपयोग तो बेसन का पूरे देश में होता है और आवक के मेन एमपी है, राजस्थान है, ये मेन सेंटर होते हैं। थोड़ा बहुत महाराष्ट्र से आता है, बाकी मेन तीन स्टेट होते हैं।
यदि हम बात करें तो आने वाला जो समय है वो export का भी हो सकता है, import का भी हो सकता है। क्या हमारे यहाँ से हम चने का export करते हैं और ऐसी यदि स्थिति बनती है तो फिर दाम पर इसका कितना असर देखने मिलेगा?
नहीं, चने का जनरली export नहीं होता है, डॉलर चने का जरूर export होता है। अभी तो गवर्नमेंट import करने के मूड में है, import होगा चना क्योंकि उसको लग रहा है कि भाव कुछ बढ़ सकते हैं, तो import पे उसने छूट भी दी है अभी कुछ दिनों पहले। बाकी export तो अभी नहीं होता है लाल चना।
पिछले साल की तुलना में इस साल चने का व्यापार किस तरह का है और यदि बात करें तो पिछले साल की तुलना में इस साल आखिर तक का व्यापार कहाँ तक जा सकता है?
देखो, अनुमान लगाना तो काफ़ी मुश्किल रहता है, लेकिन व्यापार अच्छा है, आवकें भी अच्छी हैं। अब गवर्नमेंट ने कितनी खरीदी करी है सारा कुछ डिपेंड उसके ऊपर करता है कि गवर्नमेंट डिपेंड खरीदी कर नहीं पाई है इस बार शायद।
अच्छा, गवर्नमेंट खरीदी नहीं कर पाई जैसे कि आपने बताया, गवर्नमेंट खरीदी यदि करती है या गवर्नमेंट की खरीदी का मंडियों पर कितना असर पड़ेगा और सीधे तौर पर व्यापार में इसमें क्या लाभ हानि हमको देखने मिलेगी?
भाई, गवर्नमेंट खरीदी नहीं कर पाई उसके दो कारण है प्रमुख। एक तो क्या है कि भाव MSP से अच्छा रहा या बराबर रहा, दूसरी बात कुछ ना कुछ गवर्नमेंट चुनाव के इसमें लग मूड मोड में अभी, तो इस कारण से गवर्नमेंट के बाद खरीदी का काम कम रहा। बाकी आगे पीछे गवर्नमेंट के पास हाथ में स्टॉक रहता है तो तेजी आने की संभावना कम हो जाती है।
अनुभवी व्यापारी हैं, एक आखिरी सवाल आपसे मैं पूछूंगा, कहाँ तक अब की बार चने का व्यापार जाएगा और आने वाले एक सप्ताह में किस तरह का व्यापार हमको चने का देखने मिलेगा?
भाई, चने का जो भविष्य है वो अच्छा ही दिखता है, भाव में भी कुछ भी इंसान को बढ़ के मिलेगा, कम नहीं मिलेगा ऐसा लगता है।
निश्चित तौर पर तो चना व्यापारी थे शरद जी, जिनका स्पष्ट तौर पर कहना है कि आने वाले समय में जो चने के दाम हैं वो बढ़कर के मिलेंगे और आने वाले समय में लगातार चने के दाम जब बढ़ेंगे तो निश्चित तौर पर इसका सीधा फायदा किसानों को और व्यापारियों को होता भी नजर आएगा। इंदौर के छावनी अनाज मंडी से नमन मटके।